और आगे बढ़ते हैं शुरुबात करते हैं आपकी न्यूस की कामियाबी की भविश्यवानी का मास्टर प्लैर सिर्फ सपने देखे नहीं सपने को जिया मेरे मम्मी पापा मेरे बहुत साध्ये शरीर ने की बगावत लेकिन दिमाग ने निभाया साथ राष्ट पती से मिला होसले को सम्माद उसको तो जितने सेल्यूट किये जाएं जितने उसको हैट सॉफ दिये जाएं वो कम हैं दस फीजदी हुनर, सौ फीजदी सफलता साइन्टिस्ट तुम ही हो कलके हम अक्सर यह शिकायते करते हैं कि हमारे पास यह नहीं है वो नहीं है ऐसा होता तो हम यह खमाल कर देते आज हम आपको देश के एक ऐसे बच्चे से मिलवाना चाहते हैं जिसके शरीर का 90 प्रतिशत हिस्सा काम नहीं करता लेकिन उसकी जुमा पर शिकायत नहीं बलकि भविश्य के बड़े बड़े प्लान है अपने सपने पूरे करने के लिए इस बच्चे ने अपने अनोखे शौट कट जाग कर लिए हैं वेलचेर पर है लेकिन खौब देखता है ब्रम्भांड के मिलिए भारत के नन्य स्टीफन हॉक में ब्रम्मांड को और करीब से देखने का उससे जुड़े रहस्यों को सुलचाने का खाव हमेशा से ही देखा गया है ब्रम्मांड से जुड़ी पहेलियों को सुलचाने में जुटे रहते हैं मशूर साइंटिस स्टीफिन हौकिंग के दिमाग ने ब्रमांड के कई रहस्यों को सुलचाया है हौकिंग की गिंती आइस्टेन के बाद सबसे बड़े साइंटिस्ट में होती है हमेशा वील्चेर पर रहने वाले हौकिंग के अशूर सही ऐसे थे जिन्दगी के इतने बड़े चैलेंज के सामने स्टीफिन हौकिंग ठीके कैसे वील्चेर पर ही कैसे हौकिंग ने ब्रमांड से जुड़ी कई ठ्योरी जड़ दी क्या आपने एक बच्चे को सैंटिस बनते देखा है आज हम आपको देश के ननने स्टीफिन हौकिंग से मिलवाएंगे जो आपको ये बताएगा कि काम्याबी की भुश्यवानी कैसे की जाती है मूं में पेन पकड़े तुहिन टीचर का पढ़ाया कॉपी पर लिखने की कोशिश कर रहा है तुहिन ऐसा जान बूच कर नहीं कर रहा क्लास में नोट्स लेने के लिए तुहिन के पास यही तरीका है सत्रसाल के तुहिन का अपने शरीर पर बस दस प्रतिशत कावू है तुहिन का 90 फीज़ी हिस्सा उसकी बात नहीं मानता एक ऐसी लाई-लाज बिमारी जिससे शरीर के अंग दिमाग के भीजे सिंगनल समझते नहीं है तुहिन का 90 फीज़ी शरीर काम नहीं करता तुहिन ने दसवी के इम्तिहन बिना किसी की मदद के खुड लिखे वो भी बिना एक्स्टा टाइम लिए अब तुहिन को बेसबरी से रिजल्ट का इंतजार है वश्चिमंगाल के मिननापूर का रहने वाला तुहिन कोटा में इंजिनरिंग एंटरेंस एक्जैम की तैयारी कर रहा है जिसके बाद उसे आई-टी मेडमेशन मिल पाएका और यहीं से पूरा होगा तुहिन का स्टीफन हॉकिंग बनने का सपना तो हिन्दे का जन्म 1999 में हुआ जन्म से लेकर अब तक तुहिन की 20 सर्चरी हो चुकी है तुहिन को जन्म से ही orthoposis, multiplex cagnition का नाम का disorder है डॉक्टर्स के मताबिक इस बिमारी में joints काम नहीं करते है फिलार डॉक्टर्स के पास तुहिन की बिमारी का कोई इलाज नहीं है लेकिन डॉक्टर्स ये भी कहते हैं कि तुहिन का दिमाग काफी तेज है तोहिन को 2012 में अपने इसी ज़बे के लिए नेशनल चाइल्ड का वार्ड मिल चुका है साथी 2013 में राजपती प्रणव मुखर जी से दिव्यान केटिगरी में बैस क्रियेटिव चाइल्ड का वार्ड भी तोहिन को मिला जिंदगी ने तोहिन को हार मानने की कई वच है थी लेकिन हमेशा तोहिन ने होसलों को चुना और तोहिन इसका श्रे अपने मम्मी पापा को देता है सुजाता और समिरन ने हमेशा तुहिन को खास समझा तुहिन कभी खुद को किसी से कम न समझे इसके लिए मम्मी पापा दिवार की तरहां खड़े रहे यहां तक कि सुजाता और समिरन ने तुहिन के बाद दूसरे बच्चे के बारे में सूचा ही नहीं पूरा ध्यान और पूरिता का सिर्फ और सिर्फ तुहिन के लिए सुजाता शिक्षा विभाग में अपनी सरकारी नौकरी छोड़ चुकी है यह मत्यमबर के परिवार आज सब कुछ छोड़ कर तुहिन के सफनों के लिए कोटा में बस गया है कोटा में तुहिन के तेज दिमाग का डंका बच चुका है तोहीन ने कोचिंग इंसिटूट में तैयारी कर रहा है और यहां के लोग तोहीन के जजबे को सलाम करते हैं तोहीन ने कभी किसी से मदद नहीं मांगी लेकिन जो भी तोहीन के सपनों को जानता है वो तोहीन की मदद करना चाता है वाके तोहीन के चैशक्ति किसी को भी हिम्मत दे सकती है अपनी डिमाग को पॉस्टिव डोज देकर तोहीन अपने साइंटिस्ट बनने के सपने की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे है कहना होगा कि तो इन स्टीफन हौकिंग मन्ने के सपने को देख नहीं रहा बलकि जी रहा है वीडो रिपोर्ट जी मीडिया